हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो kaksha 10 bhugol विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर की सीरीज में आज हम अध्याय 4 krishi agriculture के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। हमने आपकी भूगोल विषय के अध्याय 1, 2 और 3 के महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा कर ली है। वो क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। इसके साथ साथ विज्ञान विषय की क्लासेस भी चल रही है और साथ ही साथ आपकी इतिहास विषय की क्लासेस भी चल रही है, तो वो क्लासेस भी आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रोपण फसल नहीं है? ऐसी ऐसी कौन सी फसल है जो रोपण फसल नहीं है, यानी जिसको रोपा नहीं जाता है? तो वो है आपका चावल, ठीक है। बाकी चाय, गन्ना और रबड़ इनको रोपा जाता है, ठीक है, इसी वजह से ये रोपण फसलों के अंतर्गत आती है। दूसरा प्रश्न है, भारत निम्न में से किस उत्पाद का निर्यात करता है, यानी कि बेचता है? तो वो कौन है? चाय, कॉफी और मसाले। इन सब का भारत के द्वारा क्या किया जाता है? निर्यात किया जाता है। निर्यात का मतलब है बेचना और आयात का मतलब है खरीदना। तीसरा प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किस फसल को सुनहरा रेशा कहा जाता है? किस फसल को सुनहरा रेशा कहा जाता है? तो जूट को कहा जाता है सुनहरा रेशा। प्रश्न संख्या 4 है, इनमें से कौन सा मोटा अनाज नहीं है? तो जो आपका गेहूं है वो मोटे अनाज के अंतर्गत नहीं आता है। बाकी ज्वार हो गया, बाजरा हो गया और रागी हो गया, ये मोटे अनाज के अंतर्गत गिने जाते हैं। अगला प्रश्न संख्या 5, विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश, जहां पर चावल का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है, तो वो है आपका चाइना। प्रश्न संख्या 6 है, जूट किस प्रकार की फसल है? जो आपकी जूट है वो किस प्रकार की फसल है? तो ये फसल है एक प्रकार की रेशेदार फसल। कैसी फसल? रेशेदार, क्योंकि जूट का उपयोग डोरिया, आपके जो बोरे आते हैं वस्तुओं को भरने, वो दरिया या कालीन बनाने के लिए किया जाता है। अगला है, दलहनी फसल कौन सी है? इनमें से दलहनी फसल कौन सी है? तो वो है आपकी मटर, ठीक है, जिससे दाल बनती है। फिर प्रश्न संख्या 8, कौन सी जायद की फसल है? जायद का मतलब होता है कि जो गर्मी ऋतु के गर्मी ऋतु के अंदर बोई जाती है, ठीक है। जब रबी फसलों की कटाई हो जाती है, जैसे गेहूं, सरसों की कटाई मार्च के आसपास हो जाती है, तो मार्च से लेकर जून जुलाई के बीच का जो समय होता है, इन महीनों के अंदर जो सब्जियां, विशेषकर आपके ककड़ी, खीरा, ये चीजें बोई जाती है, ये फसलें होती है आपकी जायद की फसल। तो तरबूज, खरबूज, ठीक है।
अगला है प्रश्न संख्या नौ, भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फ़सल कौन सी है? तो पहला तो चावल है, दूसरा कौन सा है? दूसरी खाद्यान्न फ़सल है आपकी गेहूँ। ठीक है, ये थे आपके महत्वपूर्ण अबसद वाले प्रश्न। आगे बढ़ते हैं, अति लघुरात्मक प्रश्न, यानी ऐसे प्रश्न जिनके जवाब आपको एक से दो लाइन के अंदर देने हैं। प्रश्न संख्या एक है, भारत की सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फ़सल कौन सी है? तो पहले नंबर पर कौन है? पहले नंबर पर है आपका चावल, ठीक है, और दूसरे नंबर पर कौन है? तो दूसरे नंबर पर है आपका गेहूँ, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, भारत की दो मुख्य फ़सलों के नाम, भारत की दो मुख्य फ़सलों के नाम, ये कौन सी फ़सलें हैं? ये कह सकते हैं व्यापारिक फ़सलें, ठीक है, व्यापारिक फ़सलें हैं। तो ये कौन सी फ़सलें हैं व्यापारिक? चाय और कॉफ़ी, ये दो महत्वपूर्ण व्यापारिक फ़सलें हैं जिनका विदेशों के अंदर निर्यात भी किया जाता है। तीसरा, किन्हीं दो बायोडीजल फ़सलों के नाम, ऐसी फ़सलें जिनसे बायोडीजल का निर्माण किया जाता है, तो वो है जट्रोफा और जोजोबा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दो बायोडीजल फ़सलों के नाम, तो जट्रोफा और जोजोबा। प्रश्न संख्या चार है, गन्ने की फ़सल तैयार होने में कितना समय लगता है? तो गन्ने की फ़सल तैयार होने में लगभग एक वर्ष यानी कि बारह महीने का समय लग जाता है। ठीक है। प्रश्न संख्या पाँच, भारत में पैदा की जाने वाली शुष्क प्रदेशों की फ़सलों के नाम, यानी ऐसी फ़सलें जो शुष्क प्रदेशों में, जो सूखे प्रदेश हैं जहाँ पर बारिश बहुत ही कम होती है, ऐसे प्रदेशों के अंदर उगाई जाती है, तो वो फ़सलें हैं आपकी ज्वार, बाजरा और रागी। ये विशेष रूप से आपके राजस्थान के अंदर उगाई जाती है। कहां पर? राजस्थान का जो मरुस्थलीय क्षेत्र है वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर बारिश बहुत ही कम होती है। प्रश्न संख्या छह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, भारत के अंदर बाजरा का सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे अधिक बाजरा कहां पैदावार होती है? वो होती है आपके राजस्थान के अंदर। प्रश्न संख्या सात, मक्का फ़सल के लिए आवश्यक तापमान कितना होता है? मक्का फ़सल के लिए आवश्यक तापमान कितना होना ज़रूरी है? तो ये जो होना ज़रूरी है लगभग इक्कीस डिग्री सेल्सियस से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में, ये मक्का की फ़सल के लिए उच्चतम यानी कि जो आपका आवश्यक तापमान है वो है। प्रश्न संख्या आठ, किन्हीं दो रेशेदार फ़सलों के नाम, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दो आपकी रेशेदार फ़सलों के नाम बताने हैं, तो एक है आपका जूट और दूसरा है आपका कपास। प्रश्न संख्या नौ, गन्ना किस कटिबंध की फ़सल है? तो जो गन्ना है ये उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की फ़सल है, जहाँ पर गर्मी भी पड़ती है और गर्मी और सर्दी दोनों लगभग समान लेवल में रहती है, वहाँ पर गन्ना का उत्पादन बहुत ही अच्छा होता है। तो गन्ना के लिए जो कटिबंधीय क्षेत्र है वो है उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। प्रश्न संख्या दस है आपका, वो है आपके सामने कि कपास उगाने वाले दो प्रमुख राज्यों के नाम, जहाँ पर कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, तो वो है आपका महाराष्ट्र और गुजरात। ठीक है, ये थे आपके अति लघुरात्मक प्रश्न। आगे बढ़ते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए वाले प्रश्न। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला प्रश्न, कर्तन दहन प्रणाली को भारत के उत्तरी पूर्वी प्रदेशों में खाली जगह कहा जाता है। कर्तन दहन प्रणाली यानी जो पहाड़ी क्षेत्रों के अंदर जो रहने वाले आदिवासी लोग होते हैं वो क्या करते हैं, जंगलों को कुछ समय के लिए काटते हैं, वहां पर खेती करते हैं और फिर आगे की ओर बढ़ जाते हैं। जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं उस स्थान को वो साफ करते हैं, फिर उस स्थान को वहां से क्या करते हैं, वहां को उस स्थान के पेड़ पौधों को काट कर वहां उनको जला देते हैं और वहां पर कुछ समय के लिए खेती करते हैं। तो इस प्रकार की जो कृषि प्रणाली है उसे कहते हैं कर्तन दहन प्रणाली। और इसी को जो उत्तरी पूर्वी प्रदेश है, ठीक है, जो पहाड़ी क्षेत्र है, वहां पर उन्हें कहते हैं झूम खेती। क्या कहते हैं? झूम खेती भी कहते हैं या स्थानांतरित कृषि कहते हैं, ठीक है। दूसरा, हमारे देश में अरेबिका किस्म की खाली जगह पैदा की जाती है। तो जो अरेबिका किस्म है वो किसकी है? वो किस्म है आपकी कॉफी की, ठीक है। तीसरा, भारत की दो तिहाई जनसंख्या खाली जगह कार्यों में संलग्न है। कौन से कार्य में? आज भी भारत की दो तिहाई यानी लगभग 60 से 70% जो जनसंख्या है वो कृषि कार्यों के अंदर लगी हुई है। प्रश्न संख्या चार है, गन्ने की फसल को तैयार होने में समय लगभग कितना लगता है? आपका एक वर्ष लगता है, यानी कि लगभग 12 से 13 महीने लगते हैं। प्रश्न संख्या सात, भारत को खाली जगह के पौधे का मूल स्थान माना जाता है। तो भारत को कपास के पौधे का मूल स्थान माना जाता है, यानी कपास की उत्पत्ति या उद्गम कहां पर हुआ है? भारत के अंदर ही हुआ है। ये थे आपके रिक्त स्थान वाले प्रश्न। आगे बढ़ते हैं, लघुरात्मक प्रश्न, ऐसे प्रश्न जिनके जवाब आपको चार से पांच लाइन के अंदर देने होते हैं। पहला प्रश्न है, यह भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि की तुलना करनी है। देखो नाम से पता चल रहा है, जीविका निर्वाह कृषि, जिससे केवल जीवन का निर्वाह हो सकता है, गुजारा हो सकता है। और एक है वाणिज्यिक, जहां से बहुत ज्यादा क्या होता है, उत्पादन होता है, जिससे आय प्राप्त होती है, ठीक है, जिसका निर्यात किया जाता है, वो फसलें होती है वाणिज्यिक। तो देखें दोनों के अंदर अंतर। तो प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि भूमि के छोटे टुकड़ों पर आदिम कृषि औजारों जैसे लकड़ी के हल, डाव और खुदाई करने वाली छड़ी तथा परिवार अथवा समुदाय श्रम की मदद से की जाती है। यानी जो प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि है वो भूमि के एक बहुत ही छोटे टुकड़े पर जो प्राचीन जो आपके कृषि औजार है उनकी मदद से की जाती है। और इसमें केवल एक परिवार या कुछ समुदाय के व्यक्ति मिलकर क्या करते हैं, ये खेती करते हैं, जिनसे केवल उनका क्या होता है, गुजारा हो जाता है, यानी उनका जीवन निर्वाह हो जाता है। वही बात करें वाणिज्यिक कृषि, तो ये आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार देने वाले बीजों, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का प्रयोग करके कृषि के एक बहुत बड़े क्षेत्र पर की जाती है, जिसका उत्पादन बहुत ज्यादा होता है और फिर इसका क्या किया जाता है, विभिन्न देशों के अंदर निर्यात किया जाता है, बेचा जाता है और अच्छी आमदनी प्राप्त की जाती है, ठीक है। अगला है गहन जीविका कृषि से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। अभी हमने पढ़ा था प्रारंभिक जीविका निर्वहन कृषि, यह है गहन जीविका कृषि। तो यह भी क्या है, एक प्रकार की गहन खेती है और इसमें अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का उपयोग किया जाता है।
ये विशेषकर उन क्षेत्रों में की जाती है जहां पर भूमि पर जनसंख्या का दबाव बहुत ही ज्यादा होता है, यानी भूमि तो कम होती है लेकिन जनसंख्या बहुत ज्यादा निवास करती है, वहां पर गहन जीविका कृषि की जाती है। और इस प्रकार की कृषि के अंदर जैव रासायनिक उर्वरकों और सिंचाई का बहुत ज्यादा प्रयोग किया जाता है। प्रश्न संख्या तीन, भारत में रबी की फसल के दो प्रमुख लक्षणों का उल्लेख करें। भारत के अंदर रबी की फसल के दो प्रमुख लक्षण, तो पहली तो भारत के अंदर रबी की फसलों को कब बोया जाता है? शीत ऋतु के अंदर अक्टूबर से दिसंबर तक बोया जाता है। और कटाई कब होती है? ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के मध्य इनको काटा जाता है। इसमें कौन कौन सी फसलें आती है? विशेष रूप से आपकी गेहूं, जौ, चना, मटर और सरसों, ये क्या है? ये रबी की प्रमुख फसलें हैं। ठीक है, कहां पर बोई जाती है? उत्तर और उत्तर पश्चिमी राज्यों में रबी की फसल का उत्पादन सबसे ज्यादा होता है। एक तो उत्तर भारत के राज्य और एक उत्तर पश्चिमी राज्य, वहां पर इन फसलों का उत्पादन बहुत ही अधिक होता है। प्रश्न संख्या चार, गेहूं के लिए आवश्यक भौगोलिक परिस्थितियों का उल्लेख करें। गेहूं उत्पादन के लिए जो आवश्यक भौगोलिक स्थितियां है वो बतानी है। तो गेहूं की खेती के लिए 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस तापमान उपयुक्त रहता है। कितना? 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस तक। ठीक है। दूसरा, इसकी खेती के लिए समान रूप से वितरित 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा की जरूरत होती है। कितनी? 50 सेंटीमीटर से लेकर 75 सेंटीमीटर वर्षा की जरूरत पड़ती है। और इसकी खेती के लिए हल्की दोमट मिट्टी व चिकनी दोमट मिट्टी बहुत ही उपयुक्त रहती है। कैसी मिट्टी? हल्की दोमट मिट्टी और चिकनी मिट्टी बहुत ही उपयुक्त रहती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पांच, व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम क्या था? संक्षेप में बताएं। व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम ये क्या था, आपको शॉर्ट के अंदर बताना है। तो व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम के अंतर्गत कृषि उत्पादन को बढ़ाने के लिए संस्थागत और तकनीकों सुधारों को अपनाया गया। व्यापक भूमि विकास कार्यक्रम के तहत कृषि के उत्पादन को बढ़ाने के लिए संस्थागत यानी संस्था के तौर पर और तकनीकी सुधारों को अपनाया गया। इस दिशा में उठाए गए महत्वपूर्ण कदमों में सूखा, बाढ़, चक्रवात, आग और बीमारियों के लिए फसल बीमा के प्रावधान किए गए और किसानों पर को कम दर पर ऋण सुविधाएं प्रदान करने के लिए ग्रामीण बैंकों, सहकारी समितियों और भूमि विकास बैंकों की स्थापना शामिल है। इन चीजों की क्या की गई? स्थापना की गई। ठीक है, इस विकास कार्यक्रम के तहत कृषि उत्पादन को बढ़ाने के लिए संस्थागत और तकनीकी उपाय किए गए, जिसमें सूखा, बाढ़, चक्रवात, आग, बीमारियों से बचने के लिए किसानों के लिए फसल बीमा की क्या की गई? सुविधा दी गई और आपके किसानों को कम रेट पर लोन उपलब्ध करवाने के लिए अलग अलग सहकारी बैंकों की स्थापना भी की गई थी। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या छह, जीन क्रांति किसे कहते हैं और कार्बनिक कृषि का आज अधिक प्रचलन क्यों है, दो कारण बताइए। पहला प्रश्न है जीन क्रांति क्या है और दूसरा है कार्बनिक कृषि का आज ज्यादा प्रचलन क्यों है, दो कारण बताने हैं। तो जननिक इंजीनियरिंग द्वारा बीजों की नई संकर किस्मों को तैयार कर, जननिक इंजीनियरिंग द्वारा बीजों की नई संकर किस्मों को तैयार कर फसलों का उत्पादन बढ़ाए जाने को क्या कहते हैं, जीन क्रांति। और आज कार्बनिक कृषि के दो कारण निम्न हैं। पहला, इसमें उर्वरकों और कीटनाशकों का प्रयोग नहीं किया जाता, किसमें, कार्बनिक कृषि के अंदर। दूसरा, इसका पर्यावरण पर किसी तरह का नकारात्मक प्रभाव भी नहीं पड़ता है। इन दो वजह से आज कार्बनिक या जैविक कृषि को बहुत ज्यादा महत्व दिया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के महत्व को स्पष्ट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा के अंदर पूछा जा सकता है कि भारतीय कृषि में, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो आज भी भारत के अंदर जो कृषि है वो एक प्राथमिक क्रिया है जो व्यक्ति के लिए अधिकांश खाद्यान्न और विभिन्न उद्योगों के लिए कच्चा माल क्या करती है, उत्पन्न करती है। भारत में कृषि प्राचीन काल से ही होती आ रही है। भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्व निम्नलिखित कारणों से है। पहला कारण कौन सा है कि भारत की कुल राष्ट्रीय आय में कृषि का क्या है, महत्वपूर्ण योगदान है। दूसरा, देश की लगभग दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्यों के अंदर आज भी लगी हुई है। तीसरा, कृषि से उद्योगों को क्या मिलता है, कच्चा माल प्राप्त होता है। चौथा, भारत की लगभग बावन प्रतिशत जनसंख्या प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कृषि पर ही क्या है, निर्भर है। फिर चाय, कॉफी, मसाले जैसे कई कृषि उत्पादों को निर्यात करके भारत विदेशी मुद्रा को भी क्या करता है, अर्जित करता है। कृषि का देश की समृद्धि और सुरक्षा से बहुत ही घनिष्ठ संबंध है। व्यापार, उद्योग और यातायात का विकास कृषि पर ही निर्भर करता है और कृषि भारत में रोजगार का क्या है, आज भी महत्वपूर्ण प्रमुख स्रोत है। इस वजह से भारत की अर्थव्यवस्था में कृषि का आज भी एक बहुत बड़ा योगदान है और भारत की आज भी लगभग 50 से 60 प्रतिशत जनसंख्या डायरेक्टली किस पर निर्भर है, कृषि के अंदर, कृषि के ऊपर निर्भर है। अतः भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का एक बहुत बड़ा क्या है, महत्व या योगदान है। प्रश्न संख्या आठ, जूट के उत्पादन के लिए आवश्यक परिस्थितियों एवं जूट के उपयोग बताइए। जूट के लिए आवश्यक भौगोलिक परिस्थितियां कौन सी है और जूट के उपयोग बताने हैं। तो जूट के उत्पादन के लिए आवश्यक परिस्थितियां निम्न है। पहला, जूट की खेती की वृद्धि काल के दौरान उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। जब जूट का पौधा वृद्धि कर रहा होता है, ठीक है, उस समय उच्च तापमान की जरूरत पड़ती है। और जूट की खेती के लिए बाढ़ के मैदानों की जल निकास उपजाऊ मिट्टी आती है, जिससे प्रतिवर्ष नई मिट्टी जमा होती रहती है। यानी जूट के लिए जो प्रतिवर्ष जमा होने वाली नई जलोढ़ मृदा होती है वो काफी उपयोगी होती है, ठीक है।
बात करें जूट के उपयोग की, पहला उपयोग, जूट का उपयोग बोरिया, छटाई, रस्सी तंतु और धागों के निर्माण में होता है। दूसरा, दस्तकारी की वस्तुओं के निर्माण में जूट का उपयोग किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रबी और खरीफ की फ़सल में आपको तीन अंतर बताने हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या नौ है, रबी और खरीफ की फ़सल में तीन अंतर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और काफ़ी सरल प्रश्न। पहला, रबी फ़सल एक भाग में लिखा है, एक भाग में लिखा है खरीफ फ़सल। तो रबी फ़सलों की बुवाई शीत ऋतु में अक्टूबर से दिसंबर के मध्य की जाती है, सर्दियों के अंदर अक्टूबर से दिसंबर के मध्य। वही खरीफ फ़सलों की बुवाई मानसून के आगमन के साथ, जब मानसून की एंट्री होती है, जून जुलाई के महीनों में की जाती है। रबी की फ़सलों को ग्रीष्म ऋतु में अप्रैल से जून के बीच में काट लिया जाता है। वही खरीफ की फ़सलों को शीतकाल के प्रारंभ होने से पहले, यानी सर्दियों के स्टार्ट होने से पहले सितंबर अक्टूबर माह में काट लिया जाता है। ठीक है, रबी की फ़सलों की बात करें तो गेहूँ, जौ, मटर, चना और सरसों। खरीफ की फ़सल में प्रमुख फ़सलें चावल, मक्का और ज्वार, ये दोनों के अंदर हो गया अंतर। प्रश्न संख्या दस, चावल की कृषि का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए। पहला जलवायु के आधार पर और दूसरा उत्पादक क्षेत्र के आधार पर। पहले बात करते हैं चावल की खेती के लिए आवश्यक जलवायु। तो चावल चावल है वो आपकी खरीफ की फ़सल है। इसे उगाने के लिए उच्च तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर तापमान की ज़रूरत पड़ती है और आर्द्रता लगभग 100 सेंटीमीटर से अधिक, ठीक है। और कम वर्षा वाले क्षेत्रों के अंदर इसे सिंचाई करके उगाया जाता है, किसको? चावल को। फिर बात करें उत्पादक क्षेत्र, उत्पादन कहां कहां होता है? तो चावल उत्तर और उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्रों, तटीय क्षेत्रों और डेल्टाई प्रदेशों में उगाया जाता है, जहां पर पानी की उपलब्धता बहुत ज़्यादा है। नहरों के जाल और नलकूपों की सघनता के कारण पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ कम वर्षा वाले क्षेत्रों में चावल की फ़सल उगाना संभव हो पाया है। ठीक है, तो ये था आपका चावल की फ़सल। तो इस प्रकार हमने आज की क्लास में अध्याय चार कृषि के जितने भी महत्वपूर्ण परीक्षा परीक्षा उपयोगी प्रश्न बन रहे थे उनको डिस्कस कर लिया है। उम्मीद करता हूं सारे प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।